नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Teaching Exam Overload में। आज के सेशन के अंतर्गत मैं NCERT क्लास फोर के लास्ट तीन चैप्टर को कवर करूंगा। आज NCERT क्लास फोर के सारे चैप्टर कवर हो जाएंगे और कल से मैं NCERT class fifth start कर दूंगा। तो आज के सेशन को स्टार्ट करने के पहले हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब कीजिए। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो आज का लेसन ट्वेंटी थ्री है पंचमपल्ली। यहाँ से सीटेट में बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं, तो जो जो मेन मेन पॉइंट यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं उसको मैंने हाईलाइट किया हुआ है, वही हमें पढ़ना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मुख्तारपुर गांव में रहने वाले वाणी और प्रसाद के घर में रंग बिरंगे धागों का ढेर लगा रहता है। उनके अम्मा अप्पा और परिवार के सभी लोग बुनाई का काम करते हैं। यह बुनाई बहुत ही सुंदर और अपने आप में अनोखी होती है। उनका गांव तेलंगाना राज्य के पंचमपल्ली कस्बे के पास है। यहाँ ज़्यादातर परिवार बुनकर हैं। इस बुनाई को पंचमपल्ली नाम से पहचाना जाता है। इन गांव के लोग बहुत पुराने समय से यह काम कर रहे हैं। वाणी और प्रसाद के अम्मा अप्पा ने अपने परिवार के बड़ों से यह बुनाई सीखी है। अब से वाणी और प्रसाद भी स्कूल में आकर अपने अम्मा अप्पा की मदद करते हैं। तो यहाँ से पेडागॉजी का जो प्रश्न बनता है अध्यापक के लिए, देखिए आइए। बच्चों का ध्यान इस ओर दिलाएं कि पारंपरिक व्यवसाय अधिकतर घर में ही सीखे जाते हैं। इनमें पंचमपल्ली कारीगरी की तरह बहुत सारे हुनर सीखने होते हैं। इसी तरह के अन्य पारंपरिक व्यवसाय जैसे कालीन बनाना, खिलौने बनाना, इत्र बनाना इत्यादि भी चर्चा करवाई जा सकती है। बच्चों को भारत के नक्शे में आंध्र प्रदेश ढूंढने के लिए हमें प्रेरित करना चाहिए। तो यहाँ से यही तात्पर्य निकलता है कि हमें बच्चों को ध्यान इस प्रकार दिलाएं कि पारंपरिक व्यवसाय अधिकतर घर में ही सीखे जाते हैं। इनमें पंचमपल्ली कारीगरी की तरह बहुत सारे हुनर सीखने होते हैं, जैसे कि पारंपरिक व्यवसाय जैसे कालीन बनाना, खिलौने बनाना, इत्र बनाना इत्यादि पर चर्चा करवाई जा सकती है। बच्चों को भारत के नक्शे में आंध्र प्रदेश ढूंढने के लिए हमें बच्चों को कहना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अप्पा पंचमपल्ली से धागे की लाड़ियाँ लाते हैं। अम्मा लाड़ियों को उबलते हुए पानी में डालकर उनकी गंदगी और दाग धोती हैं। फिर वह सब मिलकर धागों को सुंदर रंगों से रंगते हैं और सुखाकर उनकी गट्टी बनाते हैं। धागे की गट्ठियाँ करघे पर लपेटी जाती हैं, फिर उनमें कपड़े बुने जाते हैं। रेशम का धागा हो तो रेशमी कपड़ों कपड़ों, साड़ियों या सूटों के लिए कपड़े बुने जाते हैं। सूती धागे से भी साड़ियाँ, कपड़ों के धान थान और चादरें बुनी जाती हैं। करघे में कई सुइयाँ होती हैं। डिजाइन के हिसाब से सुइयों का नंबर घटता बढ़ता रहता है। कारीगर चमकदार रंगों की बहुत ही सुंदर पंचमपल्ली साड़ियाँ बुनते हैं। इन कारीगरियों ने अपनी इस कला से इलाके का नाम दुनिया भर में मशहूर कर दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ से जो पेडागॉजी का प्रश्न पूछा जाता है, ऐसे परंपरागत व्यवसायों में भी कई औजारों और कलाओं का इस्तेमाल होता है। इस बात पर जोर डालें कि अक्सर एक चीज़ को बनाने के लिए परिवार के सभी लोग मिलकर काम करते हैं और सभी का काम बटा होता है। तो यहाँ ऐसे परंपरागत व्यवसायों में भी कई औजारों और कलाओं का इस्तेमाल होता है। हमें बच्चों को ऐसा बताना चाहिए। इस बात पर जोर डालें कि अक्सर एक चीज़ को बनाने के लिए परिवार के सभी लोग मिलकर काम करते हैं और सभी का काम बटा होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला मेन टॉपिक जो पूछा जाता है पेडागॉजी का, पोचमपल्ली की तरह ही भारत के कई इलाकों में कुछ खास चीज़ें बनाई जाती हैं। इन चीज़ों के नाम उस इलाके के नाम से ही मशहूर हो गए हैं, जैसे कुल्लू की साल, यहाँ से सीटेट में प्रश्न पूछा जाता है। कुल्लू की साल, मधुबनी पेंटिंग, असम के असम की सिल्क, कश्मीरी कढ़ाई, इन पर बच्चा इन पर हमें बच्चों से चर्चा करनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला लेसन है दूर देश की बात। यहाँ से जो जो मेन मेन टॉपिक है मैं वही पढ़ना है। यहाँ से पहला आता है मलयालम में चिटप्पन को पिता का छोटा भाई कहते हैं। तो मलयालम में चिटप्पन मलयालम में चिटप्पन को पिता का छोटा भाई कहते हैं। वहीं कुंजमा पिता के छोटे भाई की पत्नी अर्थात चाची को कहा जाता है। तो चिटप्पन पिता के छोटे भाई यानी चाचा को कहा जाता है, कुंजमा पिता के छोटे भाई की पत्नी अर्थात चाची को कहा जाता है। चलिए आगे देखते हैं। अबू धाबी और आसपास के देश रेगिस्तानी इलाकों में हैं। शहर में थोड़ी ही दूर जाओ तो चारों ओर दूर दूर तक रेत ही रेत दिखाई देती है, ना कोई पेड़ ना कोई हरियाली, केवल रेत। केरल में बने अपने घर के आसपास की हरियाली और ठंडे पानी को मैं बहुत याद करती थी। अब यहाँ आकर बहुत अच्छा लग रहा है, कुंजमा बोली। चलिए आगे देखते हैं। अगला लेसन है चटपटी पहेलियाँ। तो यहाँ से जो प्रश्न बनते हैं, एक कविता के माध्यम से बताया गया है। कूटी जाती पीसी जाती भोजन तीखा खूब बनाती, खाने में जो ज़्यादा डल गई तो फिर मुंह में निकली सीसी, आँख नाक से निकले पानी, याद दिला दूँ सबको नानी, सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। तो पहेली के माध्यम से समझाया गया है। पिछली बार यहाँ से सीटेट में प्रश्न भी बना था, आगे उससे हम चर्चा भी करेंगे। तो लाल मिर्च हो जाती है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। कूटी जाती पीसी जाती, खाने में पीला रंग लाती, तेल में मुझे मिलाकर दादी चोट लगे तो झट से लगाती, सबकी चोट को ठीक कराती, इसलिए मैं सबको भाती, सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। बताओ। तो हल्दी होती है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ से सीटेट में प्रश्न पूछा गया था। काले काले मोती जैसे छोटी सी पर गोल हूँ, बारीक पिसी या दरदरी मैं तीखे स्वाद वाली हूँ, मीठे और नमकीन में मैं दोनों में ही डाली जाती हूँ, सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। चलिए, तो ये काली मिर्च हो जाती है। आगे देखते हैं। मैं पतला सा पर छोटा हूँ, भूरा भी हूँ और काला भी हूँ, गर्म घी और तेल में मैं खुशबू फैलाता हूँ, दही और जलजीरे में भुनकर डाला जाता हूँ, सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। तो यहाँ इसका सही हो जाएगा जीरा। चलिए आगे देखते हैं। हरे रंग की जीरे जैसे ठीक हाजमा रखती, खाने के बाद मुझे खाते मैं मुंह का स्वाद बढ़ाती, सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। तो यहाँ से फिर सीटेट में प्रश्न पूछा गया था, सौंफ होता है।
चलिए आगे देखते हैं। कील जैसे दिखती पर मैं एक कली हूँ, चॉकलेटी भूरे रंग की तेज़ खुशबू वाली हूँ। जब दर्द होता दांत में तो मुझे रखते दांत में। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ। यहाँ से भी सीटेट में प्रश्न पूछा गया है, तो या आप लोग इसको भी ध्यान दीजिएगा। लवांग होता है इसे, जिसे हम लौंग भी कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं। मैं हूँ कुट्टुन, मैं केरल में रहता हूँ। मेरे घर के आंगन में मसालों का बगीचा है। तो यहाँ से सीटेट में प्रश्न पूछा जाता है, मसालों का बगीचा कहाँ किसे कहते हैं? मसालों के बगीचा को हम क्या कहते हैं? केरल। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ गरम मसाला, कई मसालों का पिसा पाउडर जैसे जीरा, इलायची, छोटी छोटी बड़ी लौंग, दालचीनी, काली मिर्च, तेज पत्ते, सोंठ आदि के बारे में बताए, बच्चों को हमें बताना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला लेसन है फौजी वहीदा। तो फौजी वहीदा के बारे में आइए जानते हैं। क्या तुमने इनकी फ़ोटो कहीं देखी है? ये हैं लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म। ये भारतीय नौसेना में डॉक्टर हैं और नौसेना के समुद्री जहाज़ पर काम करने वाली गिनी चुनी महिलाओं में से एक हैं। पहली महिला हैं जिन्होंने एक पूरी परेड की कमान संभाली थी। किसी भी सेना में यह बहुत बड़ी बात मानी जाती है। यहाँ से जो प्रश्न पूछा जाता है, पूरी परेड की कमान कौन संभाली थी? वहीदा प्रिज्म कमाई थी। ये क्या हैं? लेफ्टिनेंट कमांडर हैं, भारतीय नौसेना में डॉक्टर भी हैं। ठीक, तो आगे देखते हैं। यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है, वही वहीदा आप अपने बचपन स्कूल बारे में बताइए। तो मैं ठन्नामड़ी नाम के बहुत छोटे गांव से हूँ, या जम्मू कश्मीर के राजौरी ज़िले में है। मैंने सरकारी स्कूल में पढ़ाई की है। मेरे गांव में कई लड़कियां इसी स्कूल में पढ़ने आती हैं, पर वह इसके बाद आगे के बारे में बच्चों को भारत के नक्शे में जम्मू कश्मीर ढूंढने के लिए मैं प्रोत्साहित करना चाहिए। कुछ नहीं सोचती थी, लेकिन कुछ बनना चाहती थी, हमेशा आगे बढ़ना चाहती थी। मुझे आगे बढ़ने की इच्छा थी और मैं दसवीं की पढ़ाई पूरी करना चाहती थी। उस समय में ये हमारे इलाके में कई नई बात थी, इसके कारण मेरे मम्मी पापा बहुत मुश्किल आई। यहाँ तक कि मैं हमें गांव भी छोड़ना पड़ा। तब हम नानी के घर राजौरी में रहे। मैंने बारहवीं भी वहीं से की। चलिए आगे देखते हैं। जब मैं बहुत छोटी थी तभी से मैं अलग अलग तब अलग करना चाहती थी, कुछ अलग। मुझे मोटरसाइकिल चलाने का बहुत शौक था। हम तीन बहनें हैं। पापा भी यही चाहते थे कि हम बहनों में से एक डॉक्टर बने, एक वकील बने, एक पुलिस में जाए और एक बच्चों को पढ़ाए। मैं भारतीय नौसेना में डॉक्टर बन गई हूँ। मेरी बहन जम्मू पुलिस में है। आगे बात करते हैं। इसके लिए मैंने बहुत बड़ी बहुत मेहनत की थी। मेरे दोस्तों और घर वालों ने भी मेरी बहुत मदद की। मैंने जम्मू मेडिकल कॉलेज में दाखिला पाया। वहाँ मैंने पाँच साल पढ़ाई की और एम बी बी एस की परीक्षा पास की। अरे नहीं, उन्हें लगता है कि यह नौकरी मेरे लिए सबसे अच्छी है। जब मैं बहुत छोटी थी तब अपने गांव के मैं फौजियों को देखती थी। मेरा मन करता था कि मैं उन्हीं की तरह बनूं। यह मेरे लिए एक बहुत बड़ा सपना था। स्कूल के समय में स्कूल के समय में कैंपों में जाती थी, पहाड़ों पर चढ़ती थी और गर्ल गाइड भी थी। डॉक्टर बनने के बाद सेना में भर्ती होने के लिए मेरा एक इंटरव्यू हुआ। तो यहाँ से पेडागॉजी का जो प्रश्न बनता है, बच्चों को भारत की तीनों सेनाओं के बारे में जानकारी दी जा सकती है। इसके लिए फौजी परिवार में आने वाले बच्चों की मदद की जा सकती है। तो यहाँ से फौजी परिवार से जो बच्चे पढ़ने आते हैं उनको भारतीय तीन सेनाओं के बारे में जानकारी दी जा सकती है और उन बच्चों की मदद ली जा सकती है जो फौजी परिवार से आते हैं। चलिए अगला पॉइंट जो आता है, घूमने का बहुत शौक था मेरा, दूर दूर जाने का मन करता था। मैं पहाड़ वाली जगह में पैदा हुई थी। अब मैं समुद्र में काम कर रही हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत कम महिला अधिकारियों ने जहाज़ पर काम किया है, मैं उनमें से एक हूँ। पहले नौसेना में महिलाएँ जहाज़ पर नहीं आती थी, अब जब मौका दिया गया तो मैंने खुद ही आगे बढ़कर अपना नाम दिया। मैं तो पनडुब्बी में भी जाना चाहती हूँ। मैं हर ऐसा काम करना चाहती हूँ जो लोग सोचते हैं कि महिलाएँ नहीं कर सकती। तभी तो महिलाओं को पनडुब्बी में जाने नहीं दिया जाता। जब भी मौका मिलेगा मैं मैं ज़रूर जाऊँगी। मैं भारतीय नौसेना में डॉक्टर हूँ। नौसेना में काम करने वाले डॉक्टर मरीजों को सिर्फ दवाई की नहीं, वह तो दरअसल मेडिकल अधिकारी होते हैं। जहाज़ तीन चार महीने के लिए समुद्र में जाता है तब मेरी जिम्मेदारी होती है कि सबकी तबीयत ठीक रहे। मैं जहाज़ और मौजूद सभी अधिकारियों के नाविकों को चेकअप करती हूँ। इसके अलावा यह भी यहाँ से पेडागॉजी का जो प्रश्न बनता है, इसे बातचीत में मद इस बातचीत की मदद से बच्चों को प्रोत्साहित करें कि वह भी बड़ा बनने का सपना देखें और उसके लिए मेहनत करें। तो हमें बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए ताकि वह भी बड़ा बनने का सपना देखें और उसके लिए कड़ी मेहनत कर सकें। नौसेना के हर जहाज़ का फर्स्ट एड दिया जाता है। जहाज़ पर एक डॉक्टर और दो तीन सहायक होते हैं। ज़रूरी दवाइयाँ और कुछ मशीनें भी होती हैं। सब एक छोटे से कमरे में रखी जाती हैं। तीन साल तक मेरी परेड देखने के बाद मेरे अधिकारियों ने मुझे यह मौका दिया। मुझे लगा कि मेरे अधिकारियों ने मुझे चुना है, मुझे विश्वास दिखाया, इसलिए मैं बहुत लगन से परेड का अभ्यास किया था। परेड के बारे में कुछ और बताएं। जब परेड होती है तब पीछे चार टुकड़ियाँ रहती हैं। पूरे परेड में छत्तीस पूरे परेड में छत्तीस निर्देश दिए जाते हैं। तो यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है, परेड में कितने निर्देश दिए जाते हैं? तो छत्तीस निर्देश दिए जाते हैं। चार टुकड़ियाँ चलती हैं। निर्देश इतनी जोर से देने होते हैं कि सबसे पीछे वाली टुकड़ी के लोग भी सुन पाएँ, देखने वाले तक भी आवाज़ सुने और जो मैदान में दूसरी तरफ बैठते हैं। इस पाठ को पढ़ाते हुए अन्य व्यवसायों को भी चर्चा करवाई जा सकती है हमें बच्चों से। चलिए आगे देखते हैं। घबराहट तो नहीं थी, पर छत्तीस बार चिल्ला कर निर्देश देने होते हैं। एक भी भूल जाओ तो पूरी परेड गड़बड़ा जाती है। मैंने पूरा एक महीना सुबह शाम अभ्यास किया था। परेड मैं स्कूल में भी करती ही थी। यह नाम मेरे पापा ने मुझे दिया था। पिच में ऐसा कांच होता है जो सात रंग का दिखाता है। वह चाहते थे कि मैं इसी तरह अपनी पहचान बनाऊँ, इसलिए उन्होंने बचपन ही मेरे मुझे यह नाम दिया था। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ से पेडागॉजी का जो प्रश्न बनता है, इस बात पर जोर दिया जा सकता है कि अब महिलाएं भी बड़ी संख्या में तीनों सेनाओं और पुलिस में जा रही हैं। बच्चों को कक्षा में प्रिज्म दिखाएं। तो हमें बच्चों में हमें कक्षा में बच्चों को प्रिज्म दिखाना चाहिए और इस बात पर भी जोर दिया जा सकता है कि अब महिलाएं भी बड़ी संख्या में तीनों सेनाओं और पुलिस में जा रही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त होता है। आज एनसीईआरटी क्लास फोर के सारे चैप्टर खत्म हो गए। मैंने एनसीईआरटी क्लास फोर के सारे चैप्टर को अच्छी तरह से कवर कर लिया। यहाँ से जो जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बनते थे मैंने सबको कवर किया। अब कल से एनसीईआरटी क्लास फाइव के चैप्टर स्टार्ट कर दिए जाएंगे। अगर तो अगर आप सीटेट की प्रॉपर तरीके से टॉपिक वाइज तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त करते हैं। कल फिर मिलते हैं किसी नए सेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।